दोस्तों, गर्मी का सीज़न आ चुका है और गर्मी के दिनों में हर किसी को फ्रूट्स खाना काफ़ी पसंद होता है। फ्रूट्स हमारे शरीर में एक तो ताकत देता है, साथ ही साथ इसमें पानी की कमी नहीं होने देता है। तो अगर दोस्तों आपको भी फ्रूट्स खाना पसंद है तो आप चाहे तो इसको एक बिज़नेस के रूप में तब्दील कर सकते हैं और उसे काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। गर्मी के दिनों में बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स हैं जो ऊपर आते हैं और सिर्फ़ गर्मी के दिनों में ही मिलते हैं। तो आज के इस video में आपको कुछ ऐसे ही पाँच ऐसे फल के बारे में बताने वाला हूँ जो गर्मी के दिनों में आप उसका बिज़नेस करके काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं और इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है, आप बहुत ही कम पैसों लगाकर उसे ज़्यादा कमाई कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो करते हैं शुरू और जानते हैं पाँच ऐसे फल के बिज़नेस के बारे में जो आप गर्मी के दिनों में कर सकते हैं। सबसे पहला है दोस्तों तरबूजे या खरबूजे का बिज़नेस। आपको पता होगा दोस्तों तरबूजा एक ऐसा फल है जो ज़्यादातर गर्मी के दिनों में ही मिलता है। तो इस बिज़नेस को अगर आप करते हैं तो गर्मी के दिनों में आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा। इस बिज़नेस को करने का दो तरीका है, एक तो आप चाहे तो इसको होलसेल के रूप में बेच सकते हैं, दूसरा आप चाहे तो इसको काट कर किलो के हिसाब से बेच सकते हैं। आपको पता होगा एक तरबूजा एक किलो से ज़्यादा का ही आता है, तो अगर आप उसको चाहे तो किलो के रूप में भी बेच सकते हैं और आप चाहे तो उसको होलसेल में बेचिए। आपको जैसे लगे, आपके पास जैसे इन्वेस्टमेंट हो, आप उस हिसाब से उसको बेच सकते हैं और उससे आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो दोस्तों आप चाहे तो तरबूजे का बिज़नेस कर सकते हैं गर्मी के दिनों में स्पेशली, और उससे आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा। आप इसको चाहे तो जूस बनाकर भी बेच सकते हैं, लेकिन फ्रूट्स बेचिए, इसमें आपको ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है। अगला है दोस्तों आम का बिज़नेस। आपको पता होगा दोस्तों गर्मी आते ही तरह तरह के मार्केट में आम दिखने लगते हैं और आपको आम बहुत सारे प्रकार का मिलेंगे मार्केट में, और वो बहुत सारे ऐसे भी आम हैं जो ज़्यादातर गर्मी में ही मिलते हैं और सीजन में ये आम नहीं मिलते हैं। तो आप चाहे दोस्तों आम का भी बिज़नेस कर सकते हैं। आपको क्या करना है, होलसेल में आम खरीद कर लाना है और उसको मार्केट में बेचना है। मार्केट में बेचने का दो तरीका हो सकता है, आप चाहे तो उसको किलो के हिसाब से बेच सकते हैं और आप चाहे तो उसको होलसेल में बेच सकते हैं। आपके पास जैसा पैसा हो आप उस हिसाब से बेच सकते हैं, या अगर आप चाहे तो घूम घूम कर भी गली गली में बेच सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिसके पास बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं होता है तो थोड़े से आम लेकर उसको गली गली में घूमकर बेचते हैं। अगर आप दोस्तों इसको गली गली में घूम कर बेचते हैं तो थोड़ा सा आपको ज़्यादा प्रॉफिट हो जाता है, क्योंकि उसमें आपको थोड़ा सा मार्जिन ज़्यादा मिल जाएगा। तो आप चाहें तो दोनों तरीकों से बेच सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे आप इसको करके इसे काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और ये सिर्फ गर्मी के दिनों में ही ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा ये बिजनेस। अगला है दोस्तों गन्ने जूस का बिजनेस। आपको पता होगा दोस्तों गर्मी के दिनों में हर कोई जूस पीना पसंद करता है, हालांकि अलग अलग प्रकार के जूस मिलते हैं, लेकिन गन्ने का जूस ऐसा है जो सिर्फ आपको गर्मी के दिनों में ही देखने को ज़्यादातर मिलता है। तो आप चाहे तो गन्ने का जूस का बिजनेस कर सकते हैं। आपको सिंपली एक मशीन सेटअप करना होगा। मशीन सेटअप करने के बाद आप उसमें कुछ गन्ने लाए और उसका जूस बनाकर बेचना शुरू कर दे। आपको हर ग्लास के ऊपर फायदा होगा और इसे आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होता है, क्योंकि दोस्तों गन्ने के मुकाबले जूस का रेट काफ़ी ज़्यादा होता है। आप उसको चाहे तो अलग अलग प्रकार से बेच सकते हैं। आप चाहे तो दोस्तों उसको घूम घूम कर बेच सकते हैं, या आप चाहे तो एक छोटा सा स्टोर भी खोल सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे उसको आप बेच सकते हैं। तो गन्ने जूस का बिजनेस है, गर्मी के दिनों में आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न देगा। ये चाहे तो आप बिजनेस करके इसे काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं।
अगला बिज़नेस आइडिया है दोस्तों खीरा या ककड़ी का बिज़नेस। आप जब भी किसी बस, ट्रेन या कहीं सफ़र करते हैं तो आपको ये ज़्यादातर देखने को मिलता है, तो वहाँ पे आपको खीरा या ककड़ी का कुछ पीस देखने को मिलता है। ये ज़्यादातर दोस्तों गर्मी के दिनों में मिलता है क्योंकि इसे आपको ठंडक मिलता है, तो इसलिए ये लोग इसको बेचना पसंद करते हैं। तो अगर आपको भी ये बिज़नेस करना है तो आपको सिंपली कुछ खीरा ककड़ी लाना है, उसका एक थोड़ा सा सलाद टाइप का बनाना है और उसको आपको बेचना है। आपको हर प्लेट पे इसको दोस्तों अच्छा कमीशन मिल जाता है। साथ ही अगर आप बल्क में लाते हैं तो आपको और अच्छा प्रॉफिट होता है। अगर आप चाहे तो इसको बिना सलाद बनाए भी बेच सकते हैं और आप चाहे तो इसको सलाद के रूप में बनाकर काट काट कर उसको बेच सकते हैं। आपको जैसा अच्छा लगे आप अपने हिसाब से उसको बेच सकते हैं। अपनी सहूलियत के हिसाब से इस बिज़नेस को करिए, इसमें आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिलने वाला है। और ये बिज़नेस सिर्फ आपको दोस्तों गर्मी के दिनों में ही चलेगा, ध्यान रखिएगा। गर्मी के दिनों में लोग ये ठंडे ठंडे फल खाना पसंद करते हैं। ये बिज़नेस आप गर्मी में करके इसको काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। छः से सात महीने ये बिज़नेस आराम से चलेगा और इससे आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होने वाला है। अगला बिज़नेस है दोस्तों फ्रूट सलाद का बिज़नेस। आपको पता होगा दोस्तों फ्रूट सलाद खाना हर किसी को पसंद होता है और गर्मी के दिनों में हर कोई सलाद खाता है ताकि उसको फायदे हो। तो दोस्तों अलग अलग प्रकार का आपको फ्रूट लाना है और उसको सलाद बनाकर आप चाहे तो बेच सकते हैं। ये बिज़नेस आपको दोस्तों ज़्यादातर बस स्टैंड, रेलवे प्लेटफॉर्म और तरह तरह के मार्केट में देखने को मिल जाता है, क्योंकि जब भी आप कहीं सफ़र करते हैं तो ये सलाद का आपको प्लेट देखने को मिल ही जाता है। तो आप चाहे तो फ्रूट सलाद का भी बिजनेस कर सकते हैं, इसमें आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिले है। साथ ही इसमें आपको बहुत सारा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, आपको सिंपली कुछ फ्रूट्स लेना है, उसको काट कर सलाद बनाकर उसको मार्केट में बेचना है, आपको इसे काफ़ी अच्छा रिटर्न मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का पांच बिजनेस आइडिया जो आप गर्मी के दिनों में करके काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को दोस्तों लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना और।